असलाम लेकूं गाईस कैसे हैं आप लोग आई होप आप लोग ठीक होंगे डिजीटल वीडियो सक्राइब में आप लोगों को खुश आमदीद शुरू करने से पहले अगर अभी तक आप ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सब्सक्राइब कर दें आपके हमारी आन वाली तमाम वीडियो आप तक पुंचाई जा सके आई हम शुरू करते हैं और इसके अलावा अगर आप इसमें कोई कलर अपलाई करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं यहां से आप अपनी शेप को औरीजिनल शेप में क्लिट करना चाहें तो आप वो भी कर सकते हैं और इसके अलावा अगर आप को यह हैंड अपलाई करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं अगर आप इस पिक्चर की बात करते हैं तो आप यहां से इसको चिंड कर सकते हैं और इसके अलावा अगर आप इन टूल्ट को कम करना चाहें तो आप वो भी कर सकते हैं और यहां से आप इसको अप्लाई कर देंगे और अगर आप इसे प्ले करते हैं तो और इसकी डारेक्शन कुछ इस तरह से होगी और इसके अलावा आप यहां पर कोई टैक्स अप्लाई करना चाते हैं तो आप टाइप भी कर सकते हैं जैसा के मैंने यहां पर इस टैक्स को यहां पर अप्लाई किया है अगर आप इसका फाउंड स्टाइल चेंड करना चाते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं यहां पर हमारे पास कुछ फाउंड स्टाइल मजूद हैं तो इनको यूज कर सकते हैं पिर आप फाउंड स्टाइल चेंड करना चाते हैं तो आप यहां पर क्लिक करेंगी आप यहां से कोई भी फाउंड स्टाइल चेंड कर सकते हैं 600 तक इसकी इंस्टाइलेशन होगी यहां से आप इसमें अप्लाई कर देंगी अप्लाई करने से पहले अगर आप एक्स्ट का कलर चेंड करना चाते हैं तो आप यहां से कोई भी कलर अप्लाई कर सकते हैं तो आप यहां से कोई भी कलर अप्लाई कर सकते हैं अगर आप यहां से इसका साइज बढ़ाना चाहें तो बढ़ा भी सकते हैं और कम करना चाहें तो वो कम भी कर सकते हैं इसी तरह से आप इसमें कोई भी टेक्स्ट अप्लाई कर सकते हैं जैसा कि मैंने इसको स्लेक्ट किया है अगर आप यहां से इसको इंगल की तरफ मूव तो आप मूव करवा सकते हैं अगर कोई आप हैंड अप्लाई करना चाहते हैं तो यहां से हैंड को स्लेक्ट करेंगे इसके अलावा अगर कोई आप और कोई टेक्स ट्रिप करना चाहते हैं तो यहां पर ट्लिक करेंगे और इसके अलावा अब आप यहां से भी इसका कलर चेंज कर सकते हैं और यहां से आप इसको अप्लाई कर देंगे यहां से आप इस वीडियो को प्ले करेंगे जिसकी और कुछ डारेक्शन इस तरह होगी आप यहां से कोई भी टेक्स यहां से अपलाई कर सकते हैं यहां से आप कोई भी अपलाई कर सकते हैं इसको आप उठाकर कहीं भी रख सकते हैं अगर आप इसका कलियर चेंड करना चाहें तो आप इस तरह कलियर चेंड कर सकते हैं यहां से आप कोई भी कलर अपलाई कर सकते हैं स्टाइल चेंड करना चाहें तो आप वो भी कर सकते हैं जैसा कि मैंने इस फाउंड स्टाइल को स्लेक्ट किया यहां से इसकी इंस्टाललेशन होगी और इसके अबाद आप यहां से इसको अपलाई कर देंगी और आप इसको मूव करना चाहते हैं तो आप इसको मूव भी कर सकते हैं यहां से आप इसका एंगल चेंज करेंगी और यहां से आप इसको अपलाई कर देंगी और यहां से आप इसका साइज कम कर देंगी